हेलो स्टूडेंट, Education 24 में आपका स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे कि ba परीक्षा में कितना नंबर आने पे पास होते हैं, कितना नंबर आने पे फेल होते हैं और कितना नंबर आने पे बैक लगता है। सब कुछ हम लोग डिटेल में जानेंगे। तो आइए बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और सब कुछ डिटेल में जानते हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम लोग ये जानेंगे कि ba परीक्षा में अगर पास होना है तो ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। तो दोस्तों मैं आपको बता दूँ कि अगर आप ba परीक्षा में पास होना चाहते हैं तो ba परीक्षा में पास होने के लिए आपको सौ परसेंट में से छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। यानी कि अगर आपका सौ नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए सौ में से छत्तीस नंबर लाना होगा। अगर आपका पचहत्तर नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचहत्तर में सत्ताईस नंबर लाना होगा। और अगर आपका पचास नंबर का पेपर होता है तो आपको पास होने के लिए पचास में से अठारह नंबर लाना होगा। यानी कि कुल मिलाकर कहा जाए तो आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, अगर आपको ba एग्जाम में पास होना है तो उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर आपको लाना होगा। तो दोस्तों ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba परीक्षा में पास होने के लिए कितना नंबर लाना होगा। एक बार फिर से बता दे रहा हूँ, अगर आप ba एग्जाम में पास होना चाहते हैं तो ba एग्जाम में पास होने के लिए आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। चाहे आपका एग्जाम सौ नंबर का हो, चाहे आपका एग्जाम पचास नंबर का हो या फिर पचहत्तर नंबर का हो, आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है आपको उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा, तभी आप ba एग्जाम में पास माने जाएंगे। तो ये तो हम लोगों ने जान लिया कि ba एग्जाम में पास होने के लिए छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा। अब आगे हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे कि ba एग्जाम में किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर पास होते हैं, किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर फेल होते हैं और किस सब्जेक्ट में कितना नंबर आने पर बैक लगता है। सब कुछ हम लोग रिजल्ट के माध्यम से जानेंगे। तो बिना किसी देरी के हम लोग शुरू करते हैं और रिजल्ट के माध्यम से जानते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने पहला रिजल्ट आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और हिंदी लिटरेचर। यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। तो यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बयालीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से ऊपर नंबर आया है। अब अगले सब्जेक्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस का सब्जेक्ट है। तो यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से अठारह नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से कम है। अब अगले सब्जेक्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हिंदी लिटरेचर है और यहाँ पे हिंदी लिटरेचर की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि हिंदी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में साठ नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से छप्पन नंबर आया है। यानी कि हिंदी लिटरेचर के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से ऊपर नंबर आया है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ अंठावन है, पार्ट टू में दो सौ सत्तर है, पार्ट थ्री में दो सौ चौंसठ है और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सात सौ बानवे है। और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि सप्लीमेंट्री दिखा रहा है, यानी कि यहाँ पे बैक लगा है। अब यहाँ पे बैक क्यों लगा है और किस सब्जेक्ट में लगा है उसको ध्यान समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है और हिंदी के अंदर भी फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर और हिंदी के अंदर दो सब्जेक्ट में दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, कोई दिक्कत नहीं है। बस आपका पॉलिटिकल साइंस के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस के अंदर फर्स्ट सेमेस्टर में बैक लगा है।
तो इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और उसमें से अगर आपका दो सब्जेक्ट के अंदर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आता है और किसी एक सब्जेक्ट के अंदर अगर आपका किसी भी सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में आपका उस सब्जेक्ट में उस सेमेस्टर में बैक लग जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं, हम लोग दूसरे रेट के माध्यम से जानते हैं कि दूसरे रेट में किस तरीके से क्या हो रहा है। तो यहाँ पे आपके सामने दूसरा रिजल्ट है, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दूसरा रिजल्ट आपके सामने आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी और ज्योग्राफी। यहाँ पे आपका पॉलिटिकल साइंस, सोशियोलॉजी के अंदर दोनों सेमेस्टर में सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है और ज्योग्राफी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पचहत्तर पचहत्तर नंबर का पेपर हुआ है और यहाँ पे आपका पचास नंबर का प्रैक्टिकल भी हुआ है। तो यहाँ पे पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से चौहत्तर नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आ गया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका सौ का छत्तीस परसेंट नंबर आ गया है। अब अगले सब्जेक्ट की बात की जाए तो यहाँ पे आपका सोशोलॉजी है और सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से आठ नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से बावन नंबर आया है। यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट नंबर से कम है। अब अगले सब्जेक्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि ज्योग्राफी है और ज्योग्राफी की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पचहत्तर में से अठारह नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में पचहत्तर में से तीस नंबर आया है। यानी कि ज्योग्राफी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि यहाँ पे फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से कम नंबर आया है, जबकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका पासिंग नंबर आया है, क्योंकि सेकेंड सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से ज़्यादा नंबर आया है। अब ज्योग्राफी के अंदर जो प्रैक्टिकल हुआ, अगर प्रैक्टिकल की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि प्रैक्टिकल के अंदर आपका तिरालीस नंबर मिला है, यानी कि ज्योग्राफी के अंदर आपका प्रैक्टिकल में अच्छा खासा नंबर मिला है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ अड़सठ है, पार्ट टू में दो सौ बयासी है, पार्ट थ्री में दो सौ सतहत्तर है और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि आठ सौ सत्ताईस है और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है या फिर इसको फेल क्यों किया गया है उसको ध्यान समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और ज्योग्राफी के अंदर भी फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। यानी दो सब्जेक्ट की बात की जाए तो दो सब्जेक्ट में मिलाकर के दो सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। तो यहाँ पे दो सब्जेक्ट का मिलाकर के दो सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पे जो है कि इसको फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और उसमें से अगर आपका दो सब्जेक्ट के अंदर दो सेमेस्टर में कम नंबर आ जाता है तो उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाएगा। अब आगे बढ़ते हैं और तीसरे के माध्यम से जानते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके सामने तीसरा रिजल्ट आया है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर हुआ है, हिस्ट्री, पॉलिटिकल साइंस और सोशियोलॉजी। यहाँ पे आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में आपका सौ सौ नंबर का पेपर हुआ है। यहाँ पे हिस्ट्री की बात की जाए तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से उन्नीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से पैंतालीस नंबर आया है। यानी कि हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से कम नंबर है। अब पॉलिटिकल साइंस की बात की जाए तो यहाँ पर देख सकते हैं कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में से छत्तीस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में से अड़तीस नंबर आया है। यानी कि पॉलिटिकल साइंस के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर, सेकेंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से ज़्यादा नंबर है। अब अगले सब्जेक्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि अगला सब्जेक्ट आपका सोशोलॉजी है और सोशोलॉजी की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फर्स्ट सेमेस्टर में सौ में सत्ताईस नंबर आया है और सेकेंड सेमेस्टर में सौ में सत्रह नंबर आया है।
यानी कि सोशोलॉजी के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है, क्योंकि दोनों सेमेस्टर में आपका छत्तीस परसेंट से कम नंबर है। तो यहाँ पे देखा जाए तो हिस्ट्री के अंदर आपका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और सोशोलॉजी के अंदर आपका दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। अब फाइनल रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पार्ट वन में दो सौ चौदह है, पार्ट टू में एक सौ बानवे है, पार्ट थ्री में दो सौ चौबीस है और यहाँ पे ग्रांड टोटल की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि छः सौ तीस है और यहाँ पे रिजल्ट की बात की जाए तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि फेल दिखा रहा है। अब यहाँ पे फेल क्यों दिखा रहा है इसको ध्यान समझिए। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि सोशोलॉजी के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर सेकंड सेमेस्टर दोनों सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है और हिस्ट्री के अंदर इसका फर्स्ट सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। यानी कि यहाँ पे देखा जाए तो दो सब्जेक्ट का मिलाकर के तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आया है। यहाँ पे दो सब्जेक्ट का मिलाकर के तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर ना आने की वजह से यहाँ पे इसको फेल किया गया है। तो इस बात को याद रखिएगा कि अगर आपका तीन सब्जेक्ट का पेपर होता है और उसमें से आपका दो सब्जेक्ट का मिलाकर के अगर आपका तीन सेमेस्टर में पासिंग नंबर नहीं आता है तो उस कंडीशन में आपको फेल कर दिया जाएगा। तो दोस्तों अगर आपको पास होना है तो बस आपको एक बात याद रखना होगा कि आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, चाहे आपका पचहत्तर नंबर का पेपर हो या फिर पचास नंबर का पेपर हो या फिर सौ नंबर का पेपर हो, आपका जितने भी नंबर का पेपर होता है, अगर आपको BA एग्जाम में पास होना है तो आपको उतने नंबर का छत्तीस परसेंट नंबर लाना होगा, तभी आप BA एग्जाम में पास माने जाएंगे। तो दोस्तों उम्मीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिला होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you दोस्तों।